Friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, परिषदीय स्कूलों के शिक्षकों को निलंबन के बाद अधिक आवश्यकता वाले या बंद या एकल विद्यालयों में दी जाए नवीन तैनाती। दोस्तों, स्कूल शिक्षा महानिदेशक श्री विजय किरण आनंद जी ने ये आदेश जारी किया है और इस आदेश के जारी होने के साथ-साथ निलंबन में जो मनचाही पोस्टिंग थी उसके ऊपर विराम लग गया है। दोस्तों, प्रधानमंत्री कार्यालय को संज्ञानित हुआ है कि उत्तर प्रदेश के जो परिषदीय विद्यालय हैं, बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो परिषदीय विद्यालय हैं, वहाँ पे निलंबन के नाम पे मनचाही पोस्टिंग का खेल चल रहा है, ऐसा मीडिया की सुर्खियों में आया है। दोस्तों, वस्तु स्थिति क्या है, इसी को स्पष्ट करने के लिए स्कूल शिक्षा महानिदेशक ने जो संबंधित अधिकारी हैं उन्हें जवाबदेह बनाया है। लेकिन एक बात तो तय है कि अब अगर कोई शिक्षक अनुशासनिक कार्यों से निलंबित होता है, उसके खिलाफ अनुशासनिक कार्रवाई होती है, किसी भी कार्य में शिथिलता, उदासीनता या किसी भी प्रकार के भ्रष्टाचार या कदाचार में लिप्त पाया जाता है और उसका निलंबन हो जाता है, तो संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी एवं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को एक माह के भीतर इसका निस्तारण करना होगा। निस्तारण करने के साथ-साथ एक बात का विशेष रूप से ध्यान देना होगा कि शिक्षक को अगर मूल विद्यालय से पदस्थापित किया जा रहा है, जो भी उसका मूल विद्यालय है, अगर उसको वहां से हटाया जा रहा है, तो जो नवीन तैनाती होगी उसमें अधिक आवश्यकता वाला या बंद या एकल विद्यालय में उनको तैनाती दी जाए। यानी मनोवांछित तैनाती पर एक प्रकार से दोस्तों हमेशा के लिए विराम लग गया है। आते हैं, देखते हैं पत्र और मीडिया की सुर्खियों में इस संबंध में क्या महत्वपूर्ण बातें हो रही हैं। दोस्तों, पत्र जारी हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय, समग्र शिक्षा विद्याभवन निशातगंज लखनऊ से। सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। दिनांक 29 जून 2022 का पत्र है। विषय है जनपदों में किए गए शिक्षकों के निलंबन के संबंध में। महोदय, संज्ञान में आया है कि जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कार्यालयों में बड़ी संख्या में निलंबित शिक्षकों की पत्रावलियां लंबित हैं तथा अनुशासनात्मक प्रक्रियाओं में अनावश्यक विलंब किया जा रहा है।
उल्लेखनीय है कि उत्तर प्रदेश अनुशासन एवं अपील नियमावली 1999 के अनुसार निलंबन बहुत आवश्यक होने पर अंतिम विकल्प के तौर पर पर्याप्त औचित्य पाए जाने पर ही किया जाना चाहिए। दोस्तों, सस्पेंशन जो है एक अंतिम ऑप्शन है, एक सामान्य प्रोसेस नहीं है कि निलंबन की प्रक्रिया अंतिम विकल्प के रूप में संबंधित जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के द्वारा अपनाई जाए। निलंबन बहुत आवश्यक होने पर अंतिम विकल्प के तौर पर पर्याप्त औचित्य पाए जाने पर ही, ये दोस्तों बातें हो रही हैं, पर्याप्त औचित्य पाया जाए और अंतिम विकल्प और बहुत आवश्यक होने पर ही किया जाए तो निर्धारित प्रक्रिया के तहत इसका ससमय निस्तारण किया जाना चाहिए। टाइम एंड मोशन स्टडी विषयक बेसिक शिक्षा अनुभाग पाँच के शासनादेश संख्या आठ सौ सड़सठ ऑब्लिक अड़सठ dash five dash two zero two zero दिनांक चौदह अगस्त 2020 के अनुसार किसी शिक्षक का निलंबन किए जाने की दशा में अनुशासनिक कार्रवाई प्रत्येक दशा में एक माह के अंदर पूर्ण की जाएगी। अन्यथा की स्थिति में बेसिक शिक्षा अधिकारी एवं खंड शिक्षा अधिकारी उत्तरदायी होंगे। फिर भी जनपदों में इस शासनादेश का पालन नहीं किया जा रहा है। उक्त के संबंध में यह भी शिकायतें प्राप्त हुई हैं कि कई बार शिक्षकों को उनके अनुकूल विद्यालय आवंटित करने के लिए ही निलंबन की प्रक्रिया को अपनाया जाता है। यह अक्षम्य है। भविष्य में यदि ऐसी शिकायत प्राप्त होती है और जांचोपरांत यह पाया जाता है कि निलंबन औचित्य युक्त नहीं था अथवा बहाली तथा पदस्थापन संबंधित अध्यापक की रुचि या इच्छा को ध्यान में रखते हुए किया गया है, तो ऐसे प्रकरण में दोषी अधिकारी कर्मचारी के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। अतः निर्देशित किया जाता है कि निलंबित शिक्षकों के विरुद्ध विचाराधीन अनुशासनिक कार्रवाइयाँ उत्तर प्रदेश अनुशासन एवं अपील नियमावली 1999 के प्राविधानों तथा उक्त शासनादेश दिनांक 14 अगस्त 2020 के अनुसार एक माह के अंदर पूर्ण कर ली जाए और यह सुनिश्चित किया जाए कि किसी अध्यापक के निलंबन के पश्चात पदस्थापन प्रक्रियाओं का अनुपालन सदैव अधिक आवश्यकता वाले विद्यालयों या अध्यापक विहीन अथवा एकल अध्यापकी विद्यालयों में किया जाए, यानी हो। साथ ही निम्न प्रारूप पर सूचना 5 जुलाई 2022 तक राज्य परियोजना कार्यालय की ईमेल आईडी स्कूल शिक्षा S S C at the rate of Gmail dot com पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। क्रमांक, शिक्षक का नाम, विद्यालय का नाम, विकास खंड का नाम, निलंबन तिथि, यदि अनुशासनात्मक प्रक्रिया एक माह से लंबित है तो उसका कारण क्या है, विलंब के लिए दोषी अधिकारी या कर्मचारी का नाम, मोबाइल नंबर, अभियुक्ति।
दोस्तों, आपने देखा कि कोई भी शिक्षक अगर निलंबित हो रहा है तो एक माह के भीतर संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को उस प्रकरण को निस्तारित करना होगा और साथ ही साथ निलंबन एक अंतिम ऑप्शन के रूप में लिया जाए। अधिक आवश्यकता होने पर ही, बहुत ही इमरजेंसी होने पर ही निलंबन का ऑप्शन लिया जाए। पर्याप्त औचित्यपूर्ण कारण भी होने चाहिए निलंबन के लिए और कहीं न कहीं बिना प्रमाण के, बिना अभिलेख के, बिना औचित्यपूर्ण कारण के अंतिम ऑप्शन होने की दशा में ही निलंबन किया जाएगा। ये ऐसी बात हो रही है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि हम इसको समाप्त करें, मीडिया की सुर्खियों में भी इस बात को उजागर किया गया। आइए देखते हैं मीडिया की सुर्खियों में इस संबंध में दोस्तों क्या बात कही गई। मनचाही पोस्टिंग के लिए चल रहा निलंबन का खेल। बेसिक स्कूलों में मामले सामने आए तो महानिदेशक ने मांगी शिक्षकों के निलंबन की रिपोर्ट। दोस्तों, देख सकते हैं आप, सीधी सी बातें हैं कि पीएमओ तक पहुँच चुकी है शिकायत। शिक्षकों की मनचाही पोस्टिंग के लिए निलंबन के खेल की शिकायत प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ तक पहुँच चुकी। यूनाइटेड टीचर्स एसोसिएशन ने 2021 में बलरामपुर में बीएसए के खिलाफ पीएमओ तक शिकायत कर आरोप लगाया था कि यहाँ मनचाही पोस्टिंग के लिए शिक्षकों को पहले निलंबित किया जाता है, फिर जाँच में दोषमुक्त कर मनचाहे स्कूल में तैनाती दी जाती है। और दोस्तों, तुलसीपुर के भाजपा विधायक कैलाशनाथ शुक्ला जी ने भी मुख्यमंत्री से इस संबंध में शिकायत की थी। वर्ष 2020 में सहारनपुर और रायबरेली में भी ऐसी शिकायतें सामने आई थी। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है कि निलंबित शिक्षकों के खिलाफ माह भर में पूरी करें कार्रवाई। और बीएसए और खंड शिक्षा अधिकारियों को दोस्तों ये आदेश जारी हुआ है कि निलंबन बहाली के बाद शिक्षक को उन्हीं स्कूलों में तैनात किया जाए जहाँ पर शिक्षकों के सबसे अधिक पद रिक्त हैं, जैसे कि अभी आपको पत्र के आलोक में दोस्तों बात कही। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो आपका एक लाइक बनता है। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.